किसानों का भारत बंद कितना असरदार है Bihar में या यूं कहे राजधानी पटना में, इसकी हर वो अपडेट आपको HS bihar दे रहा है। धीरे धीरे जो विपक्ष पार्टियों के जो नेता हैं, जो कार्यकर्ता हैं, वो पहुंचने लगे हैं और Dakbunglow Chauraha की लगातार हर वो अपडेट HS bihar आपको दे रहा है। देखिए अब सी पी आई यानी लेफ्ट विंग के जितनी भी पार्टियां हैं वो एक एक करके पहुंचने लगी है, वो भी काफी संख्या में काफी कार्यकर्ता जो है वो सड़कों पे उतर चुके हैं। और आप देखिए यहाँ पे एक अलग तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा है। ढोल और देखिए ढोल और डपली के साथ यहाँ पे सरकार को जमकर घेरने की कोशिश की जा रही है और एक बड़ा सा पोस्टर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, भारत बंद। आज भारत बंद है, इस चीज को यहाँ पे बयां किया जा रहा है और कहा जा रहा है। देखिए तमाम उन समस्याओं को, किसानों की हर समस्याओं को यहाँ पे बताने की कोशिश की जा रही है। काफी संख्या में जो कार्यकर्ता हैं वो यहाँ पे पहुंचे और सभी एक ही नारा लगा रहे हैं, इस कानून को सरकार को जल्द से जल्द वापस लेना होगा। देखिए ये तस्वीरें आप सीधे डाक बंगला चौराहा से देख रहे हैं और यहाँ पे हम बात करने की कोशिश करेंगे। ये बताइए कितना असरदार है ये भारत बंद Bihar में, बताइए।
ये पूरे भारत में, Bihar में भी बहुत असरदार है। छात्र संगठन, किसान संगठन और तमाम जो सेकुलर पार्टियां है, महागठबंधन की पार्टियां है, सभी लोग सड़क पर है और असरदार आंदोलन है।
ये बताइए पार्टियां तो दिखाई दे रही है लेकिन किसान काफी कम दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, ऐसा नहीं है, पूरे Bihar में जहाँ जहाँ किसान लोग हैं वहाँ वहाँ सड़क पर उतरे हुए हैं। लोकल लेवल पर भी अपने अपने खेतों से बाहर निकल करके आज किसान सड़क पर है। पटना के अंदर में तमाम राजनीतिक कार्यकर्ता, किसान संगठन के लोग अपनी एकजुटता जाहिर कर रहे हैं।
पांच बार बैठक हो चुकी है, छठी बार कल है, वैसे में आज भारत बंद बुलाया गया है, आपको क्या लगता है कितना इंपैक्टफुल रहेगा ये?
देखिए, ये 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 किसानों ने स्पष्ट कह दिया है, येस या नो।
हाँ
बैठक जो वार्ता हो रही है, कहीं ना कहीं किसानों के संगठन को सरकार बरगलाने की कोशिश कर रही है, संग, आंदोलन को कमजोर करने की कोशिश कर रही है, लेकिन किसान अपने वाजिब मांग को लेकर के डटा हुआ है और नतीजा आएगा और किसान के पक्ष में आएगा और ये बहुत मजबूत आंदोलन है।
चलिए, किसानों की समस्याओं को लेकर जिस तरह से आ, आप लोगों को पता है कि आज भारत बंद बुलाए गए और लगातार राजधानी पटना में इसका जो असर है वो देखने को मिल रहा है। समय के साथ साथ जो कार्यकर्ताओं की संख्या है वो भी काफी बढ़ती चली जा रही है। और एक बार हम कैमरामैन से अपील करेंगे वो एक बार आपको पूरे डाक बंगले चौराहे की तस्वीर दिखाए किस तरह से एक एक करके जो विपक्षी पार्टियां हैं वो सड़कों पे उतर चुके हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं इसमें महिलाएं हैं वो भी खासकर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते दिखाई दे रही हैं। हम देखिए यहाँ पे आप सीधे देख सकते हैं कि देख सकते हैं जो महिलाएं हैं वो भी इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते आपको दिखाई दे रही हैं। हम इनसे भी बात करेंगे। मुख्य मांगे आप लोगों की क्या है आज आज सड़कों?
आज जो काले जो तीनों कृषि कानून है वो वा, वाप, वापस लेने की मांग पे पूरा भारत बंद है, जिसके तहत एम एस पी सरकार तय करे कि हर राज्यों में एक एम एस पी हो। दूसरा, कारपोरेट के हवाले पूरी खेती को कर दिया जा रहा है। जो लोग सिर्फ मुनाफा कमाना जानते हैं, खेती किसानी का हाल नहीं जानते हैं, उनके हाथों में पूरा बेच दिया जा रहा है खेती किसानी। हम उनका उसका विरोध करते हैं। और तीनों जो छोटी मंडियां हैं, मंझोले मंडियां हैं, उसके आने से जो लोकल वाले सारे स्थानीय मंडी बंद हो जाएंगे के सवाल पर कि मोदी सरकार वापस ले, अडानी अंबानी का राज नहीं चलेगा। ये कारपोरेट कंपनियों के हाथों देश को नीलाम करना बंद करो मोदी सरकार, और तीनों काले कानूनों को वापस ले।
अच्छा, एक बात, कल बैठक होने वाली है, छठी बैठक कल छठी बार होने वाली है, आपको क्या लगता है कितना असरदार होगा आज का भारत बंद?
ये जब से मोदी सरकार सत्ता में आई है, पूरे देश के कभी किसानों के साथ, कभी छात्र नौजवानों के साथ, महिलाओं के साथ इसने झूठ बोला है, छल किया है, इसलिए इस पर विश्वास नहीं किया जा सकता है। लेकिन ये देश भारत हमारा लोकतांत्रिक देश है, यहाँ के लोग अगर काले कानून वापस नहीं लेंगे ले, लेगी ये सरकार तो सड़कों पर उतरेंगे और ये सरकार को बाध्य होना पड़ेगा ये काले कानून को वापस लेने के लिए, इसलिए उसको वापस लेना होगा मोदी सरकार को ये काला कानून।
चलिए, वापस लेना होगा। इसी मांगों को लेकर ये लोग सड़कों पे उतरे हैं। और आपको बता दें कि देखिए जैसे जैसे समय बीत रहे हैं वैसे वैसे जो कार्यकर्ता हैं वो पहुंच रहे हैं, विपक्ष की जो पार्टियां हैं वो पहुंच रही है और लगातार हम आपको ऐसे ही अपडेट्स देते रहेंगे। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप hs bihar के साथ बने रहें। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, नमस्कार।